सो हले वर्योंट माइनम इस मोहित केवटे एंड यूर वाचिंग डिजिटल मोहित स्टॉक मार्केट के पूरे बेसिक से लेकि सेशन में डे बाइड डे बाइप अपलोड कर रहा हूँ अगर आपने अभी तक पिछले सेशन नहीं देखे तो जरूर वाच करें क्योंकि फ्रियो आपको पूरा बेसिक से सिखा रहा हूँ स्टॉक मार्केट के बारे में और आज का इवड़ा काफी इंपॉर्ट होने वाला है क्योंकि आज के वड़ा में हम पूरा प्राक्टिकल देखने वाले कि एंजल वन एप को कैसे यूज करना है क्योंकि डीमेट अगर अगर आपका नहीं होगा तो आप ज़रूर डीमेट अकाउंट सबसे पहले ओपन कर लें इंट्री करना है कैसे एक्जिट करना है पूरा स्टेब बासे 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 हम पूरा सीखने वाले वह एंजल वन एप अगर आपके आप नहीं है तो ज़रूर इंस्ट्राल कर लें नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगी जिसके तुरू आप अपने फ्री एंट्राय वीडियो नहीं देखा जिसमें मैंने बताया कि एंजल वन एप में द्यमेट आकों कैसे ओपन करें तो जरूर वीडियो वाच कर लें तो आज केड़िए महें हम देखने वाले कि एंजल आप को कैसे यूस करते तो सबसे पहले अगर आपके आप नहीं होगा तो प्ले स्टोर पे जाके आप सर्च कर लेना प्ले स्टोर पे जाके आपको सिंप्ली सर्च करने ना है एंजल वन टीक है एंजल वन आप सर्च करोगे तो यहां पर आपके सामने आ जाएगा एंजल वन इसको सिंप्ली आपको इंस्टॉल कर लेना है मेरे इसमें अल्डेडी इं को समझ ले तो आप एजीली ट्रेड कर सकते हो यहां पर सब कुछ में आपको बताने हो लोग तो सबसे बहले हम अपने एंजल वन कर सकते हैं तो यहां पर आपको अनेबल ना हो अगर आप इसको सेकुरेटी बढ़ाना चाहते हो तो यहां पर लगा सकते हो तो सिंप्ली आपके वास एक ओप्शन आजाएंगा mpin setup का अब मेरा already setup है तो आपके वास option आएगा mpin setup का जहाँ पर एक security code डाल सकते हो जो भी आपको डालना है date of birth आपको 1,2,3,4 जो भी डालना है आप डाल सकते हो अपका lock तो यहाँ पर मैंने अपना use करके रखा है ठीक है आप आप यहाँ पर आप अपना fingerprint भी लगा सकते हो तो fingerprint लगाना तो आप भी अपना angel one पर fingerprint लगाके security बढ़ा सकते हो तो मैं आप इसको skip करता हो ओके तो यह सब आपको continue करना है ठीक है कुछ इस टाइप का आप यह दिखेगा यह हमारे सारे options में आपको explain करता हो प्रॉपर step by step ताकि आपको पूरा app के बारे में समझ में आ ज अवेलेबल है सिर्व मैं आपको इसमें उपर उपर बता रहो पूरा step by step एक एक वीडियो बना कि आपको बताऊंगा अभी live की पैसे कैसे आट करना है कैसे withdrawal करना है सेम नीचे आप देखोंगे तो यहाँ पर ट्रेडिंग चार्जेस प्रॉफिट लॉसेस यह सब कुछ समझ में आ जाए ठीक है यहाँ पर राइट एंड साट पर टॉप कॉर्णर पर क्लिक करोंगे तो यहाँ पर आपका नाम मोबाइल नमबर इमेल आईडी जो भी आपने अकॉंट बनाते हुए दिया है सब कुछ आप यहां से अपडेट कर सकते हो नीचे आपका बैंक अकॉ निफटे में निफ्टी बैंक निफ्टी अगर मैं इसको थोड़ा और स्क्रोल करों तो हमारे पास आजाते संसेक्स अं रिंद निफ्टी जैसे मेंने पिछली वीडीयो में आपको बता रता है इंडेक्से निंटियं स्टॉक मार्किट बैंक संत्सेगρέ यह सारे इंडेक्स निफ्टी बाइन्क निफ्टी यह इंडेसी से होते हैं, अगर आपको इसको सेट करना, तो आप इसको कोई भी दो इंडेक्से, आप इसको सेव करके उपर डिस्प्ले कर सकते हो, व्यू मर करोंगे, तो आपको सारे इंडेसे से, हाँ पर दिख जाएगे, टिके, निचे अग कुछ यहां पर मुझे दिख रहा है नीचे आप देखोंगे तो IPO mutual fund gold इस सारे investment के parts होगे अगर आपको IPM में पैसे को invest करना है इसका मैं separate video बताऊंगा mutual fund में कैसे invest करना है पैसे कौन से fund में करना है कितना करना है क्या duration रहेगा कैसे mutual fund को setup करना वो सब कुछ step by step में आपको समझाने वाला उसके बाद है gold bonds अगर आपको bonds में पैसे को invest करना है तो वो भी हम separate video में सीखेंगी यहां पर review rewards and offers का option है जहां पर आपको 9-9 rewards और offers मिलते हैं उसके बाद refer and earn का भी option है अगर आप इस एप को अपने दोस्तों के साथ refer करना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो जिससे आपकी और earning यहां पर आप refer and earn यहां पर कर सकते हैं नीचे आप देखोंगे तो टॉप स्टॉप यहां पर जो stop stocks है आज की टाइम में जो company आपको suggest कर रहें जैसे एंजलवन आपको advisory देती है कि कौन से stock कितना खरीदना चाहिए क्या उसका प्राइज ही सब कुछ आपको यह आप खुद बताएगा एंजलवन ठीक है तो यहां पर portfolio है यह सारे options आपके मिल जाएंगे यहां पर आपको सीखना है तो सीखने के लिए कुछ options मिल जाएंगे यह तो यह हमारा हो गया watchlist में हम यहां पर देख सकते हो कि यहां पर अपनी अलग-अलग watchlist बना सकते हो जैसे कि मुझे कोई stock को देखना है तो simply उपर आपके बास option है यहां पर आप सर्च करो जैसे कि मैं सर्च करता हो Tata Motors ठीक है मैंने Tata Motors सर्च कर दिया तो मेरे पास Tata Motor NSC Tata Motor BSC दो मैंने बता है था आपको NSC और BSC के आएंगे तो हम NSC को क्लिक करेंगे तो यहां पर मुझे दिख रहा है stock की price ठीक है हमारे लिए बहुत important है उतना difficulty है बहुत easy है मैं आपको समझा दोंगा आने वाले वीडियोस में जब कभी हम कोई stock को खरीदते हैं हमारे पास दो option होते है buy and sell यहां पर आप stock को buy कर सकते हो कितने quantity लेना आपको यहां पर type करना है इसका मैं separate वीडियो बताऊंगा आपको live market मे मैं बता हुआ कि कैसे इसको खरीदना है simply आपको buy भी कर सकते है आप stock को और आप stock को sell भी कर सकते हैं दो यह option हमारे पास है अगर मुझे यह stock को watchlist में आट करना है तो simply आपको नीचे option दिया जाता है यह नीचे option आप देखो कि option चार्ट और आपके वासे option है stock details का simply आप stock details प आपके यह watchlist में front page में आ चुका है आप multiple अपने watchlist बना सकते हैं जिसमें आप अपने stocks को bank nifty nifty के options में trade कैसे करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा वो आप इसमें देख सकते हो ठीक है जब market सुबह खुलता है सवा नो बज़े साड़े दिन मज़े बंद होता है तो market time में आप watch कर सको कि जो stock अपने watchlist में डालके रखे कि उसका price क्या चल रहा है ताकि आप उसमें trade कर सको थर्डा option option है आपको मिलता है portfolio का portfolio में यहाँ पर आपने जितना भी investment किया है वो सब कुछ आपको यहाँ पर दिखता है मतलब आपका portfolio कितना आपने कौन से segment में पैसे को invest किय है जैसे कि हमारे पास उपर आपको तीन सेgment मिलते है equity mutual fund और sgb ठीक है तो equity में जैसे कि मैंने कुछ stocks यहाँ पर buy करके रखे green power और r power ठीक है यह मेरा investment यहाँ पर आपको कम दिख रहा होगा जो real investment है वो मेरे दूसरे account में ठीक है दूसरा account मतलब मेरे family के account में investment करता हूँ उसमें मैंने पूरा रखा है यह आपको समझाने के लिए कुछ stocks यहाँ पर मेरे पास present है इसको buy कैसे करना है यह सब कुछ मैं आपको live आने वाले वीडियो में बता हूँ don't worry सब कुछ free of cost बताने वाला मैं पैसे लेता हूँ पड़ाने के लेकिन आपको पूरा free of cost पड़ाँगा कोई charges और उसके बाद हम next चलते mutual fund में आप mutual fund में देखो कि यहाँ पे मेरा कितना investment आपको उपर दिख investment है मेरा 1000 रुपए और मेरा overall gain कितना है 1158 मतलब total में 157 रुपीस प्लस में हूँ आज के टाम में mutual fund में ठीक है तो यह हमारा portfolio investment का है जितने हम investment करते कोई stock में investment करते तो हमें equity में दिखता है कोई mutual fund में invest करते तो हमें mutual fund में दिखता है नीच आप option देखोंगे तो orders जितना भी आप orders daily trade करोगे कोई stock को buy or sell करोगे तो वो आपको यहाँ पर orders वाले option में दिखेगा जितने पर orders देखोंगे यहाँ पर आपको दिखेगा तो live market में जब हम कोई stock को खरीदेंगे को stock को बेचेंगे तो हमें यह orders में position में हमें दिखेगा बहुत easy है कोई hard नहीं है बहुत easy त आपको buy कैसे करना है वो सब बता दूँगा लेकिन अगर आपका demate account ने तो सबसे पहले आप demate account angel one पर open कर ले क्योंकि आने वाले वीडियो में पूरा में angel one app पर ही आपको समझाने वाले हो कैसे trade करना है कैसे entry करना है इसमें charts को कैसे देखना है यह सब कुछ मैं आपको live practically बताने वाला हो तो जरूर आप ध्यान रखे कि आपके अज़ डिमेट account होना जरूरी है विदाउट डिमेट account आप trade नहीं कर सकते हो तो डिमेट account बनाने के लिमेंट description में link दिए है ताकि आप उसमें डिमेट account बना और angel one पर specific आप trade कर सको सारे technical चार्ट पैटर्स, technical level, support रे आपको कैसे यूज़ करना है मैं पूरा आपको इस वीडियो में I hope की समझ चुका होंगा अभी हम step by step stock को कैसे buy करना है mutual fund को कैसे खरीदना है सब कुछ step by step एक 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 वीडियो में देखेंगे इस वीडियो में इतना ही I hope की वीडियो आपको पसंद आओगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना है चैनलो को सस्क्राइब कर देना मिलते हैं next video में thank you all